हमारे बंधन का कारण हमारा अज्ञान ही तो है आत्म ज्ञान की विश्मर्ती ही हमारे दुखों का कारण है हमारे दुखों का कारण हमारा अज्ञान ही तो है आत्म ज्ञान की विस्मर्ती ही हमारे दुखों का कारण है स्वेम को न जानना ही सबसे बड़ा दुख है खुद को भुला देना स्वेम से ही दूर चले जाना सबसे बड़ा दुख है क्योंकि हम शरीर तक शीमित नहीं, हम हम इंद्रियों तक सीमित नहीं, हम संसार तक सीमित नहीं, शरीर द्रिश्य है, इस द्रिश्य शरीर का द्रिश्य आधार हम स्वैम हैं, शरीर विनासी है, इस विनासी शरीर का ओ विनासी आधार हम स्वैम हैं, शरीर जड़ है, इस जड़ सरीर का चेतन आधार हम स्वैम हैं, स्वैम से हम दोर ना हो खुद से खुद की दूरी को मिटाना है घर में हैं, परिवार में हैं, सरीर संसार में हम हैं, रहना है, डूब नहीं जाना है गंगा में पवीत्र नदियों में शनान करना अच्छा है नदियों में डूब कर प्राडों को ही गमा देना बिल्कुल अच्छा नहीं आए खुद से दूर नहीं हो जाना है सरीर में हैं, संसार में हैं, इन पदार्थों में हैं, इन संबंधों में हैं भटक न जाएं, भूल न जाएं, श्वैम से दूर न हो जाएं खुद से दूर न हो जाएं परमानंद से दूर न हो जाएं क्योंकि सब के भीतर वही शक्ती है सब प्रभु के जीव है स्रिष्टी ही ईश्वर की है दूर न हो जाएं स्वहम से संसार का इन पदार्थों का इन संबंधों का इन विशयों का अधिक से अधिक ज्यान प्राप्त कर लेने पर भी जितना हम जान सकते हैं इंद्रियों के द्वारा जितना कुछ भी हम जान सकते हैं वाहिय दुनिया से संसार से और वस्तुत जितना हम वाहिय दुनिया को जानने की कोशिस करते जा रहे हैं वाहिय दुनिया को जीतने की कोशिस करते जा रहे हैं वस्तुत अंदर से उतने ही खोखले होते जा रहे हैं अंदर से उतने ही कमजोर होते जा रहे हैं हतासा निरासा कुंठा अवसाद से भरते जा रहे हैं संसार का इन पदार्थों का इन संबंधों का इन विशयों का अधिक से अधिक ज्ञान प्राप्त कर लेने पर भी अगर श्वयम को न जान सके अगर श्वयम का अनभव न हो सका आत्म ज्ञान न हो सका तो सब जानते हुए समझते हुए जैसे बिलकुल कुछ नहीं जाना कुछ अनभव नहीं हुआ इसलिए शद्गुर करते हैं कर विचार मैं कौन हूँ तो जो साधक हैं जो शाधिकाएं हैं सांत चित्त होकर स्रश्ठ चिंतन करते हैं कल्याणकारी चिंतन करते हैं दूशरों को देखने की बजाए स्वेम काही निरिक्छड करते हैं करते हैं